हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मधु मलिक और स्वागत है आपका Aim With Madhu पर। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करूंगी जो 24 दिसंबर को आपका CTET का एग्जाम हुआ है उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। इससे पहले मैं आपको जितनी भी शिफ्ट्स में एग्जाम हो चुके हैं उन सभी का एनालिसिस आपको बता चुकी हूँ। यदि आपने नहीं देखा तो आप उसे देख लीजिए, क्योंकि यदि आपका एग्जाम आगामी शिफ्ट में होने वाला है तो आपको इन शिफ्ट्स के जिसके एग्जाम हो चुके हैं उनके एनालिसिस देखने बहुत जरूरी है। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि क्वेश्चन आपसे कैसे पूछे जा रहे हैं और उन टॉपिक को आप अपना तैयार कर लीजिए, क्योंकि जो क्वेश्चन प्रीवियस शिफ्ट में अगर पूछा गया है तो उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन नेक्स्ट शिफ्ट में भी पूछे जाने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। तो इसीलिए आप जितने भी एनालिसिस CTET के मैंने कराए हैं या आप किसी के भी एनालिसिस देख सकते हैं CTET के, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। क्वेश्चन पूछा गया था आपका शक्कर खोरा से। EVs में जो कंटेंट का मैंने मैराथन कराया था, मैं मेरी जितने भी लोगों से जो CTET देकर आए हैं, मेरे नॉन है, जितने भी उनसे बात हुई है, वो सब यही बता रहे हैं कि जो मैराथन की वीडियो है उससे लगभग 10 से 12 क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। तो आपकी EVs की जो कंटेंट की मैंने मैराथन कराई थी उस वीडियो को आप जरूर देखकर जाइए। यदि आपको मेरी बात पर यह विश्वास नहीं हो रहा कि उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो आप कंटेंट की वीडियो अपने फ्रेंड्स को दिखा सकते हैं जो CTET का एग्जाम देकर आए हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि EVs का जो कंटेंट है वो मैराथन की वीडियो से ही आ रहा है। क्योंकि मैराथन की जो वीडियो है वो मैंने एनसीईआरटी से सब कुछ, जो थर्ड टू फिफ्थ एनसीईआरटी है EVs की, उसमें से मैंने एक भी पॉइंट आपका मिस नहीं किया, सब कुछ उसमें से मैंने उस वीडियो में इंक्लूड किया है। और क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो प्रीवियस ईयर जैसा ही आपसे पूछा जा रहा है। जैसे प्रीवियस ईयर में आपके क्वेश्चन पूछे जाते थे उसी तरीके से इस बार भी क्वेश्चन का पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर पढ़कर जाएं, ठीक है। तो साथ साथ में जो हम क्वेश्चन देखेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, उसके साथ में हम थोड़ा सा उनके बारे में रिवाइज भी कर लेंगे, ताकि यदि आपका जो आगे की शिफ्ट में पेपर होता है तो आपसे जो पॉइंट मैं आपको बता रही हूँ वो मिस ना हो। शक्कर खोरा जो है, शक्कर खोरा छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाता है। जो पक्षियों के घोंसले हैं उनसे भी क्वेश्चन काफी पूछे जा रहे हैं, तो सभी आप पक्षियों के घोंसले से क्वेश्चन जरूर पढ़कर जाए। मैराथन की आप एक बार वीडियो देख लोगे तो वो कंप्लीट आपका हो जाएगा। मुश्किल से 3 घंटे की वीडियो में आपको 10 से 12 मार्क्स का मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कोयल से, इंडियन रॉबिन से भी एक क्वेश्चन आया था, और दर्जन चिड़िया जिसे टेलर बर्ड भी बोला जाता है उससे भी आपका क्वेश्चन पूछा गया था। इनके बारे में भी देखते हैं।
कलचिड़ी जो है इसे इंडियन रॉबिन भी बोला जाता है। कलचिड़ी क्या करती है, ये पत्थरों के बीच खाली जगह जो होती है उसमें अपना घोंसला बनाती है। ये अपना घोंसला नाजुक टहनियां, जड़ें, ऊन, बाल और रुई से बनाती है। तो कलचिड़ी कहाँ अपना घोंसला बनाती है? जो पत्थरों के बीच में खाली जगह होती है कलचिड़ी बनाती है उसमें अपना घोंसला। नेक्स्ट देखते हैं कोयल से। कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती, वह कोयल के घोंसले में अपने अंडे देती है। कोआ अपने अंडों के साथ में कोयल के अंडे को भी सेता है। और कोवा कहाँ घोंसला बनाता है? कोवा घोंसला बनाता है पेड़ की ऊंची डाल पर। ठीक है, ध्यान रखना है आपको, कोवा कहाँ घोंसला बनाता है? पेड़ की ऊंची डाल पर कोवा अपना घोंसला बनाता है। नेक्स्ट है दर्जन चिड़िया के बारे में, जिसे हम टेलर बर्ड भी बोलते हैं। ये अपनी चोंच से पत्तों को सीलकर थैली सी बनाकर उसमें अंडे देती है। ठीक है, तो जो पक्षियों के घोंसले हैं उनसे भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इन सभी को आप तैयार कर कर जाएंगे, इनको पढ़ कर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इत्र के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? इसके बारे में भी देखते हैं। उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज जिला है, उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला इत्र के लिए मशहूर है। यहाँ पर पास के इलाकों से ट्रकों में भरकर फूल लाए जाते हैं, फिर उनसे इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। कन्नौज में इस काम में हजारों लोग लगे हुए हैं। तो इत्र के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला। ठीक है, उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला प्रसिद्ध है इत्र के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आपका घरों से। ये मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था, घरों से भी आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आज की जो शिफ्ट में क्वेश्चन आया था वो पूछा गया था असम के घरों से। असम के घरों के बारे में यदि मैं बात करूं, असम में बहुत ज्यादा बारिश होती है, इसीलिए जो घर होते हैं वो 10 से 12 फुट ऊंचे बने होते हैं और इसे बांस के खंभों पर बनाया जाता है। असम में घर लकड़ी के बने होते हैं, ज्यादा बारिश होने के कारण ये 10 से 12 फुट ऊंचे लकड़ी के खंभों पर बनाए जाते हैं। तो घरों से भी आप सब सभी पॉइंट पढ़कर जाएंगे, इनसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। 23 दिसंबर की शिफ्ट में आपका राजस्थान के घरों की विशेषता के बारे में पूछा गया था और आज 24 दिसंबर की शिफ्ट में आपका असम के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, झूम खेती कहाँ होती है? तो झूम खेती के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। झूम खेती होती है मिजोरम में। कहाँ की जाती है झूम खेती? झूम खेती मिजोरम में होती है। इसमें क्या करते हैं, इसमें फसल के काटने के बाद जमीन को कुछ साल के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, उस पर खेती नहीं करते। जो उस पर बांस या फिर कोई जंगल उगाता है उसे उखाड़ते नहीं, उसे ऐसे ही जला देते हैं। क्या करते हैं, उसे ऐसे ही जला देते हैं।
झूम खेती कहाँ की जाती है? मिजोरम में की जाती है। और जो ये राख होती है ये जमीन में खाद का काम करती है। जब जमीन में खेती की बारी आती है तो जमीन को जोता नहीं जाता, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। ठीक है, झूम खेती के बारे में आपको ध्यान रखना है सभी पॉइंट। एक ही खेत में इसमें अलग-अलग तरह के बीज जैसे मक्की, सब्जियां, मिर्च, चावल बोए जाते हैं। झूम खेती को आपको ध्यान रखना है। झूम खेती कहाँ होती है? मिजोरम में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये पूछा गया था पर्यावरण की थीम से। ये लगातार तीन शिफ्ट में क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। 22 दिसंबर की शिफ्ट में भी आया था, 21 दिसंबर की शिफ्ट में भी आपसे पूछा गया था और कल भी मैंने इसके बारे में आपको बताया था। पर्यावरण की जो छह थीम है उन सभी थीम को आपको देखकर जाना है। आज भी पर्यावरण की थीम से आपका प्रश्न पूछा गया है, सभी थीम को आप एक बार याद कर लेंगे। तो कौन कौन सी थीम है पर्यावरण की? परिवार और मित्र, भोजन, आश्रय, पानी, यात्रा, चीजें हम जो बनाते हैं और करते हैं। ये छह थीम है, इनसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। Family and friends, food, shelter, water, travel और things we make and do. तो इन सभी थीम को आप दो तीन बार पढ़ लीजिए, ये आपके याद हो जाएगी और इनसे क्वेश्चन आपके हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट आपका पूछा गया था मलयालम भाषा में कुछ रिश्तेदारों के नाम पूछे गए थे। एग्जैक्ट तो क्वेश्चन याद नहीं कि क्या पूछा गया था, तो हम देख लेते हैं एनसीईआरटी में इससे रिलेटेड क्या फैक्ट दिया हुआ है। मलयालम भाषा में वली अम्मा जो होता है, वली अम्मा बोला जाता है माँ की बड़ी बहन को। किसको बोला जाता है? माँ की बड़ी बहन यानी कि मौसी को बोला जाता है वली अम्मा। और अमूमा बोला जाता है माँ की माँ यानी कि नानी को बोला जाता है अमूमा। कौन सी भाषा में? मलयालम भाषा में। एक क्वेश्चन बाघ से पूछा गया था। क्वेश्चन तो एग्जैक्ट पता नहीं क्या क्वेश्चन आया था, लेकिन बाघ से क्वेश्चन आया था, तो इससे रिलेटेड हम कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। बाघ जो है, बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेती है और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में मदद मिलती है। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखना है। बाघ अंधेरे में हमसे छह गुना बेहतर देख सकते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज बदलता है, गुस्से में अलग आवाज निकालता है, बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज, कभी कराना तो कभी गुर्राना। बाघ का जो गुर्राना है वो तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट एक पॉइंट है बाघ से कि बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते जाते हैं।
यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ दूसरे बाघ की मूत्र की गंध को झट से पहचान लेता है, फिर उस इलाके में घुसना है या नहीं यह तो उस बाघ की मर्जी है। नेक्स्ट एक पॉइंट है बाघ से कि बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज में अंतर को भाप लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज को इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में ज्यादा घूम भी जाते हैं। यहीं से आपका क्वेश्चन आप शायद पूछा गया था, बाघ के जो कान होते हैं वो अलग-अलग दिशाओं से आवाज को इकट्ठा करते हैं। ठीक है, यहीं से क्वेश्चन आपका बना था। सभी फैक्ट्स एक बार आप बाघ से रिलेटेड देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बंगाल की खाड़ी से लगे हुए राज्य। कल भी मैंने आपको बताया था, एक बार आप मैप जरूर पढ़ लीजिए। कल की जो शिफ्ट थी यानी कि 23 दिसंबर की शिफ्ट में आपका आया था अरब सागर से लगते हुए राज्य पूछे गए थे और आज पूछे गए हैं बंगाल की खाड़ी से लगते हुए राज्य। तो इन्हें देख लेते हैं कौन कौन से राज्य हैं। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिमी बंगाल, ये लगते हैं बंगाल की खाड़ी से। आ, और जो अरब सागर है वो भी हमने देख लिए थे। तो इन सभी को आपको ध्यान रखना है और सारा एक बार आप मैप पढ़ लीजिए, ज्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा। यदि आपको मैप पढ़ना है उसके लिए भी मैंने पूरा एक वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, उससे आपका मैप पूरा रिवाइज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जीन पियाजे और वाइगोत्स्की से आया था। मैं बार बार आपको बोल रही हूँ जीन पियाजे और वाइगोत्स्की को आपको नहीं छोड़ना। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इनसे आपके पूछे जा रहे हैं सीडीपी में, तो इनको आपको याद करके जाना है। पियाजे पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, अगर आप उसको देख लेंगे तो एक भी क्वेश्चन उससे अलग आपको नहीं मिलेगा, सभी कुछ मैंने उसमें बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक पूछा गया था अनुवांशिकता से, तो अनुवांशिकता और पर्यावरण का जो आपका टॉपिक है उसे भी एक बार आप देख लेंगे। जेंडर रूढ़िबद्धता से भी आज की शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन आया था गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से, इसको भी आपको देखकर जाना है क्योंकि ये कल की शिफ्ट में भी पूछा गया था। एक क्वेश्चन आया था मूर्त संक्रियात्मक अवस्था से, पियाजे की ही अवस्था है ये, पियाजे की जितनी भी स्टेजेस है वो सभी आपको देखकर जानी है, मोस्टली क्वेश्चन उन्हीं से पूछे जा रहे हैं। एक क्वेश्चन आपका हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है नई शिक्षा नीति 2020 से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नई शिक्षा नीति 2020, इससे आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन एक पूछा गया था समावेशन से, कल की शिफ्ट में भी समावेशी शिक्षा से आपका क्वेश्चन आया था, तो इसको भी एक बार आप देख लेंगे। एक क्वेश्चन आया था एडीएचडी, ये मैंने आपको कल ही बताया था, कल ही कराया था कंप्लीट वीडियो इस पर, Learning Disabilities यानी कि अधिगम अक्षमता पर कंप्लीट वीडियो मैंने कल ही दी थी। उसमें मैंने एडीएचडी, डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, डिस्कैलकुलिया, प्रोजेरिया, ये सभी जो जितने भी अधिगम अक्षमता है सभी को मैंने आपको समझाया था। तो एक बार आप उस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली शिफ्ट में भी चांसेस है कि कोई ना कोई अधिगम अक्षमता आपसे पूछी जा सकती है, क्योंकि हर शिफ्ट में कोई ना कोई पूछी जा रही है। डिसलेक्सिया भी पूछ लिया आपसे, डिस्ग्राफिया भी पूछ लिया, और आज की शिफ्ट में एडीएचडी यानी कि attention deficit hyper active disorder, इसको भी आपको पूछा गया है, तो ये आप एक बार देख लेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया है, गणित सभ्यता का दर्पण है, ये किसने कहा? ये भी आपको देखकर जाना है। ये सभी चीजें जो भी आपसे मैं आपको ये बता रही हूँ, इनसे रिलेटेड जो भी आपको मैटर मिलता है एक बार आप थोड़ा सा उसको पढ़ लीजिए, क्योंकि आपकी शिफ्ट में भी इनसे क्वेश्चन आ सकते हैं। एक क्वेश्चन आया था मुक्त अंत और बंद अंत से के प्रश्न से। एक क्वेश्चन अपसारी सोच से पूछा गया था। वैन हिले, मैथ्स का जो मैथ्स में वैन हिले से आपका लगातार क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, एक बार इसकी थ्योरी को भी आप कंप्लीट देख लेना। एक क्वेश्चन पूछा गया था मैथ्स में, अभाज्य गुणनखंड पूछे गए थे किसी के। स्थानीय मान से भी आपका मैथ्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसको भी आपको देखकर जाना है। और ट्रेन से संबंधित प्रश्न अभी आपके हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। आप प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन ट्रेन से संबंधित पूछे गए हैं, यदि आप उनको भी कर लेते हैं तो उसी के जैसा सिमिलर क्वेश्चन आता है तो आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। छोटी और बड़ी जो भिन्न है उनसे भी आपका क्वेश्चन पूछा गया था। छोटी बड़ी भिन्न से भी क्वेश्चन आया था, वो अरेंज करनी थी। तो ये सभी क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं, ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एक बार आप ये सभी क्वेश्चन देख कर जाएंगे। और मैं एक बार आपको ये बात बता दूं कि यदि आप EVs का जो मैराथन कराया है उसको कर लेते हैं तो आपके 10 से 12 नंबर पक्के हो जाएंगे। आप देख लेना, क्योंकि जो कंटेंट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो सेम पैटर्न उसी जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे उसी तरह से एनसीईआरटी बेस ही आ रहा है। और complete NCERT third fourth fifth class की एनसीईआरटी मैंने आपको कराई हुई है, तो उसको आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। तीन घंटे की वीडियो आपको 10 से 12 आपके नंबर दिला सकती है, और क्या चाहिए आपको, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए हैं एक बार आपको ये पढ़ लेने हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।